नमस्कार दोस्तों वर इंडिया में आप सभी का स्वागत है IPL 2020 का पहला मैच 19 सतंबर को खेला जाएगा पहले ही मैच में मुंबा इंडियन्स और चन्ने सूपर किंग्स आमने सामने होंगे हाला कि मैच से पहले चन्ने सूपर किंग्स की परिशानिया खत्म नहीं हो रही है टीम के वले बाज रुदुराज गायकवाड अब कोरोना से उबर तो गए है लेकिन वो अभी टीम के साथ नहीं जुड़ पाएंगे बता जा रहा है उनका दू और टेस्ट होगा दोनों टेस्टों में रुदुराज को नेगी जिवाना होगा उसके बाद ही वो टीम के बायो से क्योर बबल में वापसा पाएंगे हाला कि अच्छी ख़वर ये है कि दीपक चाहर पूरी तरीकी से कोरोना से बाहर हा गये है और वो टीम के साथ जुड़ भी गए है आपको दादें फिछले महीने CSK दल के 13 सदस्य को कोरोना वाइरस से पॉजिटिव पाए गए थे जिन में दो खिलाडी रुदुराज और दीपक चाहर का नाम भी शामिल था 11 अन्य लोगों के लावा दीपक चाहर भी इस वाइरस से उबरने के बाद ट्रेनिंग शुरू कर चुके है आपको दादें CSK के CEO काशिव विश्वनाथन ने रईवार को PTI से कहा कि नियमों के निसा रिदुराज को दो और टेस्ट से गुजरने होंगे दोनों में नेगेटिव आने के बाद ही वो वापस टीम के साथ जुड़ पाएंगे आपको दादें भारते के टीम में नियमी तुरूप से खेलने वाले एरिदुराज गयाकवर दीपक चाहर के पॉजिटिव पाए जानी के कुछ दिन बाद संक्रमित पाए गए थे दुरूदराज को CSK के टीम में सुरेश रेना के जगा लेने का दाविदार माना जा रहा है लेकिन CSK को थोड़ा इंतजार और करना पड़ सकता है क्योंकि रईवार और सोमवार को उनका परिक्षन होगा उसके बाद ही वो टीम के साथ जुड़ पाएंगे अपड़ादें सुरेश रेना नीजी कारणों से IPL के आगामी सीजन से हट गए थे फिलहल के इस वीडियो में इतना ही तमाम स्पोर्ट सबडेट के लिए देखते रहें One India